पवन सिंह की जहां तक बात है तो पवन सिंह हमारा मौसी के लड़का नहीं है। अगर कलाकार को खेसारी लाल यादव पे एक पंकज सिंह गाना गाया था बेटी पर, उसको गुंडा भेज के पिटवाया, तो मतलब कलाकार के बहन की माँ की बेटी की इज्जत रहना चाहिए और लोगों को सरेआम लुटाएगा श्रीमान। ओकर बहन के नाम हम जानते हैं, हम बहन पर गा सकते हैं, गवा सकते हैं।
तमाम धोड़ी जने छील दा धोड़ी जने चाटला गाने आने के बाद विवादित हमेशा भोजपुरी विवादों में रह रहा है। और मैं बता दूं कि अभी एक और विवाद चल रहा है कि rat bhar nachaib re dimples हम हई रंगबाज, और साथ ही उसमें एक ही लड़की का नाम नहीं लिया जाता है, साथ में उसमें पूजवा, कजलवा, चाहे जो भी जो भी लड़की का नाम लिया जा रहा हो, और उसमें एक बहुत बड़ा विवाद हो गया है। जो विवाद हुआ है magahiya_jawan के साथ विवाद हुआ है। magahiya_jawan हमारे साथ आज हैं और उनसे हम जानेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। भोजपुरी में आए दिन कुछ न कुछ विवाद होते रहता है और तभी भोजपुरी चलता है, अन्यथा भोजपुरी विवाद ना हो तो भोजपुरी नहीं चलता है। और सबसे पहले हम स्वागत करना चाहेंगे magahiya_jawan से गौतम सिंह जी, कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया। a to z देखने वाले सारे दर्शकों को भी मेरा नमस्कार, प्रणाम।
ये क्या चल रहा है भोजपुरी में?
देखिए सूर्यदेव जी, क्या है कि magahiya_jawan विवाद नहीं करता है किसी से, लेकिन अगर कोई विवादित काम करेगा तो magahiya_jawan छोड़ेगा भी नहीं बॉस।
अच्छा, अभी गाना आया था जो ये rat bhar nachaib re dimples, रात भर नचाइब रे कजलवा, ठीक ना? इससे पहले ढोड़ी चटना गाना आया था, ठीक ना? उसके बारे में आप लोग क्या नहीं बोलते?
उसको भी बोले थे। एक बात बताइए सूर्यदेव जी, जिस कलाकार को उसका गांव नहीं जानता, उसका जेवार नहीं जानता, उसका जिला नहीं जानता, उसको हम बोलकर पूरा बिहार को नहीं ना बताने जाएं कि छोट कलाकार है अगर गाना कोई ना सुनता है जिसको सुनिए, इसलिए पहले नहीं चर्चा किए थे। अब वो भी दिशा पे गाना ला रहा है तो ओकरो भी माए बहन के समझ रहे हैं ना, शुरू हो जाएगा। ऐसा नहीं है, जब बड़ा नहीं था तो ना बोलते थे, अब लिस्ट में आ गया है तो ओकरो रिलाई होगा, नहीं कैसे बोलेंगे।
लोगों का कहना यह है कि आप पूरा समाज का ठेका आप लेके रखे हुए हैं।
एकदम ठीक है। जब समाज के जब समाज के तमाम वैसे लौंडे नपुंसक हो जाएंगे ना, तब ठीका तो लेना पड़ेगा ना बॉस। हम लोग मर्द हैं और मर्द वाला फर्ज निभा रहे हैं। बाकी जो हमारा विरोध कर रहे हैं नपुंसक है, माए बहन के चिंता ना है, तो चिंता तो हमरे ना करे पड़ेगा बॉस।
आ, ऐसा है कि आ, पवन सिंह, लोग कहते हैं कि आप पवन सिंह का विरोध नहीं करते हैं, उनके भी गाने कुछ आते हैं ऐसे, जैसे आ, मान लिया जाए कुछ भी गाने उनके आते हैं, आ, पहले के गाने को लेकर के होता है बात कि पहले पवन सिंह ढोड़ी में आ, बियर डाल देते थे, चाहे कुछ भी करते थे, तो उनके बारे में क्यों नहीं बोल रहे हैं आप लोग?
बॉस पवन सिंह की जहां तक बात है तो पवन सिंह हमारा मौसी के लड़का नहीं है, हमारा रिश्तेदार नहीं है। जब जब अश्लील वो भी गाया है हम दोनों भाई बोले हैं और आजीवन बोलेंगे। और पुरानी गानों की बात है ना, तो पुरानी गानों को लेकर ही मुहिम को शुरू किए थे। पहले सबका पुराना दो दो गाना बताया, फिर हमने आया और कहा कि इसके बाद हमें अवतरित होने के बाद अगर अब आएगा तो भैया magahiya_jawan नहीं बर्दाश्त करेगा। वो नहीं गा रहे हैं, नहीं बोल रहे हैं, जबरदस्ती हमारा कुत्ता ना ना काट ले है जी, कैसे बोल देंगे।
तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए बताना चाहेंगे हम आपको कि कहीं ना कहीं ये जो गाना बज रहा है जो rat bhar nachaib re dimples, तो आपके तरफ से भी गाना को गाया गया, rat bhar nachaib टुनटुन का ऐसे कुछ गाना आपने गाया है, हाँ?
हाँ, ओकर बहन के बोले हैं, ओकर बहन के बोले हैं।
ऐसा क्यों बोले आप?
काहे ना बोलेंगे जी, अगर कलाकार को खेसारी लाल यादव पे एक पंकज सिंह गाना गाया था बेटी पर, उसको गुंडा भेज के पिटवाया, ठीक, तो मतलब कलाकार के बहन की माँ की बेटी की इज्जत रहना चाहिए और लोगों को सरेआम लुटाएगा। तो अगर वो किसी नीलू, किसी काजल, किसी पायल, किसी डिम्पल पे बोलता है तो हमरो तो फर्ज है ना कि ओकर बहन के कौन रेलेगा।
ऐसा है कि डिम्पल सिंह नाचने वाली है, न- मतलब स्टेज शो करती है।
किसी को देखिए, किसी को
हाँ, सफाई में बोला गया, जैसे मैं बता रहा हूँ, मेरी बात को सुनिए, सफाई में बोला गया है कि डिम्पल सिंह स्टेज शो करती है, नाचती है। माही मनीषा को भी बोला गया है, माही मनीषा भी स्टेज शो कर, स्टेज शो करती है, काजल भी करती है, तो आपको उससे क्या तकलीफ है?
अरे यार एक बात बताइए a to Z वाले भाई साहब, कि कोई कलाकार अगर डांस करता है तो उसको गाली दे के उसको गाना का क्या स्पेशली व्हाट्सअप कर दो ना, लेकिन उसमें मेंशन था कि ये गाना, टाइटल था ऐसा कि ये गाना डिम्पल सिंह भोजपुरी की जो एक्ट्रेस है उसके लिए हम गा रहे हैं, ऐसा था मेंशन? आपसे पूछ रहे हैं, था नहीं ना था? तो फिर क्या गारंटी कि सिर्फ वही डिम्पल आज गाना को सुन रही है?
तो उन्होंने सफाई दिया कि हम डिम्पल सिंह को बोले।
ठीक है, डिम्पल सिंह को बोला है, लेकिन वो काजल उसका तो सफाई नहीं था गाने में, वो पायल उसका तो सफाई नहीं था गाने में। देखिए श्रीमान, ओकर बहन के नाम हम जानते हैं, हम बहन पर गा सकते हैं, गवा सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि जो ओकर बहन के नाम है वो और बिहार में लाखों लड़कियों का नाम होगा। तो ये डायरेक्ट हम वार करता है कि टुनटुनवा तोरे बहिनिया, टुनटुनवा तोरे मैया, समझ रहे हैं ना, ताकि लोग समझे कि केकरा हम बोल रहे हैं। इसलिए हम सब कुछ विचार और मन में लेके कार्य को करते हैं बॉस।
आ, ऐसा भी आप पे आरोप लग रहा है कि आप एक तरफा काम करते हैं, अपने जात के कलाकारों को आप नहीं बोलते हैं, खास करके दूसरे जाति को क- कलाकारों को टारगेट करते हैं, किसी का नाम बिगाड़ देते हैं तो किसी को गाली गलौज करते हैं, ऐसा आरोप आप पे लगता है।
आरोप लगता है और आरोप लगता रहेगा जब तक लोग सोच नहीं बदलेंगे। अब जहाँ तक कलाकार की बात, हमारे जात के रितेश पांडे है, हमारे जात के कल्लू है, हमारे जात के राकेश मिश्रा है, हमारे जात के गुंजन सिंह है, हमारे जात के नीलकमल सिंह है, प्रमोद प्रेमी यादव हमारे जात के हैं, नहीं ना? हमने छोड़ा किसको? छोड़ा किसी को?
पवन सिंह को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं।
किस एंगल से?
बोला जाता है ऐसा कि आप पवन सिंह को आ, कुछ नहीं करते हैं।
तो पवन सिंह कहे कि हमारे मौसी के लड़का ना ना है जी, संबंध थोड़े हैं हमारा पवन सिंह से। जब जब अभी अभी होली में गाना आया था अगजा के दिन, जिस दिन अगजा संबत जरने वाला था उसी दिन गाना आया था। इतना जल्दी कोई गाना लाता है? पाँच दिन दस दिन पहले लाता है। वह दिनवा जे दिनवा होली था, anupma yadav और पवन सिंह के साथ में अश्लील गाना आता है, उसमें चोली ढोड़ी कहा जाता है। हमने जमकर विरोध किया, उनके फैंस ने जमकर विरोध किया, गाना उतार दिया। ये किसी के नज़र में है? ये गाना किसे कहने पुतरा?
अच्छा, ये tuntun yadav का गाना तो आ, हटा दिया गया है, यूट्यूब से हटा दिया गया है, फिर भी बात क्यों हो रहा है?
देखिए, हटाया जाता, अभी सोशल मीडिया है श्रीमान, आप अगर गलत करिएगा ना तो गलत को अपने अपने चैनल से आप हटा दीजिएगा। ये लोग इतने एक्टिव रहते हैं कि मल्टीपल जगह पे उसको पोस्ट कर देंगे, अपलोड कर देंगे। मल्टीपल जगह से हटाना संभव ना, ना है।
कहीं ऐसा ऐसा आपको नहीं लग रहा है कि इस विवाद की वजह से लोगों में आ, विवाद हो रहा है, एक दूसरे से एक दूसरे में, मतलब आ, कुछ आप उनके ऊपर गाना गा रहे हैं, वो लोग आपके ऊपर गाना गा रहे हैं, तो ऐसा नहीं लग रहा है कुछ आ, अलग हो रहा है अब?
देखिए क्या है ना a to Z वाले भाई साहब कि ये जमाने से हो रहा है, दो वर्षों से हो रहा है। हमको फ़र्क नहीं पड़ता है कौन मेरे ऊपर गा रहा है, फिर आपको बता रहा है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमको पता है कि जिस रास्ते पे निकले हैं ना उसमें तमाम अड़चने आएगी, लेकिन हम सबके गालियों को सुनकर हम सबके लिए खड़े हैं।
काजल, पूजा, डिम्पल आपके नहीं नहीं मैं मैं जो हाँ
सब हमारे बहने के नाम है जी। बात इतना तो लोग कहता है कि अब इसलिए चिढ़ रहा है कि अगर बहन के नाम है तो हमारे का एक आध सौ बहन है, लेकिन नहीं, पूरा बिहार यूपी के लड़कियों को बहन मान लिए हैं तो तकलीफ तो होगा।
अच्छा, ये जो काजल, पूजा, डिम्पल जो ये सब है, इन लोगों को तकलीफ नहीं हुआ? इन लोग अभी तक लाइव नहीं आकर के बोले कुछ, ना ही कोई ऐसा स्टेटमेंट दिए हैं। आ, उन लोग को आना चाहिए या नहीं आना चाहिए?
बिल्कुल आना चाहिए, लेकिन ये गंवार लोगों को देखकर सोशल मीडिया पे अनपढ़ जाहिल की जनसंख्या ज़्यादा है, कैसे लड़कियां कोई आएगी? जब लड़कों को यहाँ लोग नहीं बकसता है तो लड़कियों को कैसे बक्सेगा? भदी भदी कमेंट्स करेंगे करेंगे, लोग चाहते हैं, वही लोग का तो आवाज़ बन के हम खड़े हैं, हम दोनों भाई खड़े हैं, magahiya jawan खड़ा है, वही लोगों का आवाज़ बन के आने की आवश्यकता ही नहीं है। हम तो मना करते हैं लोगों को, हम तो बहन बेटियां जितना जुड़ी हमारे साथ पर्सनली भी ना, तो कमेंट्स करने के लिए मना कर देते हैं उनको इनबॉक्स करके, प्लीज़ आप समर्थन करिए लेकिन कमेंट्स मत करिए।
क्या लगता है आपको कि इस तरह से आ, उन लोग गाली गलौज करते हैं, आप लोग गाली गलौज करते हैं, तो क्या सुधर जाएगा भोजपुरी?
सुधर जाएगा नहीं, सुधर गया है।
कितना सुधर गया?
बस ऐसे लोगों को सुधारना बाकी है। 99% सुधर गया है। एक परसेंट में ऐसे आते हैं जो ट्रक ड्राइवर का जो हुलिया में
ये ये आप कैसे जज करते हैं कि कोई ट्रक ड्राइवर है कि क्या करता है?
जज करते हैं ना जी, पहले ट्रक जैसे जैसे लोग कहता है ना कि पहले कौन क्या करता था, टुनटुनवा पहले ट्रक ड्राइवर था, वो गाना गाया, हिट कर गया, स्टार बन गया, खुद को स्टार समझ गया, जातीय स्टार समझता है।
कौन ट्रक कौन ट्रक ड्राइवर?
तो जाति के लोग में का डिम्पल, काजल, जूली, नीलू, पूजा, पायल ना नाम रहता है, वो बता दे, हम ना बोलेंगे। खाली कह दे आगे की लाइव कि ना रहता है हमारे जाति में नाम ये सब।
और सभी जो आप पे एक आरोप लगता है कि आप लोग किसी का मतलब किसी के बारे में विवाद करके एपिसोड बना करके, चाहे उसके बारे में कुछ बोल करके उसको और फेमस करा देते हैं।
हम लोग फेमसे लोग के बोलते हैं, समझें? फेमस लोग को जब उसका पॉपुलैरिटी कमता रहता है, सोचते हैं कि थोड़ा सा बढ़िया पॉपुलैरिटी बढ़ा दे, वही काम करते हैं। और छोटे लोगों को क्या है कि हाँ समर्थन वैसे भाई वो करता है, धर्मवीर करके एक लड़का है जो गाना सारा गाया है टुनटुन के बहन माए पर, वो देखिए उसको फेमस कर दिए। और ऐसे लड़कों को ज़रूरत है इंडस्ट्री में।
क्या सही हो रहा है ये?
बिल्कुल सही हो रहा है, बिल्कुल सही। ऐसे नहीं ना होगा तो कल हो सकता है कि अपनों माए पे गा तो अगर माए ना बोलेगी, कहे कि कह देगा कि इसलिए गाए हैं कि पैसा आता हो, तो माइयो चुप रहेगी, अगर बहनियों चुप रहेगी।
कहीं ना कहीं आप पे एक और भी आरोप लगता है कि आप जाति, दो जातों को अलग अलग भागों में बांट दिए हैं, खास करके एक जाति को आप ज़्यादा टारगेट करते हैं।
अरे यार, एक चीज़ समझ में नहीं आता है, एक सवाल के बार बार जवाब देना हमारा अच्छा ना लगता है। हमारे जात की जहाँ तक बात करें उसमें सिर्फ एक कलाकार है, पवन सिंह, ठीक है। और अदर जाति सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री में, भोजपुरी इंडस्ट्री में ब्राह्मणों की संख्या है।
मनोज तिवारी, रितेश पांडे, रवि किशन, कल्लू, राकेश मिश्रा, अंकुश राजा, सब एक जाति से आते हैं, समझें? तो अब ज़्यादा जनसंख्या उन लोग का है, चाहे तो सबके सात एपिसोड बन जाएगा, लेकिन पवन सिंह पर तो एक ही ना बनेगा बॉस, तो लोग को लगेगा कि ज़्यादा टारगेट करता है, उन लोग से तो शिकायत हमको नहीं रहता है।
ऐसे ऐसे तमाम कलाकार हैं जो भोजपुरी इंडस्ट्री में लड़कियां जो है गाना गाती हैं, तो क्या लगता है आपको उस समर्थन में आपको नहीं आना चाहिए उनको?
बिल्कुल आना चाहिए समर्थन में, ऐसा नहीं। अभी माही मनीषा पर भी जो ड्रामा किया है टुनटुनवा, उसको बोले कि तुम माही मनीषा में कह के पोस्टर लगाने से कुछ नहीं होता है, तुम उस पर हेडलाइन लिखे हो कि सिर्फ उसके लिए है, और उसके लिए भी तुम कैसे गा दोगे रे भरोसे वाले। माही मनीषा भी और बहन बेटियों का नाम है, नहीं गाना पड़ेगा तुमको, ठंडा कर देंगे, ठंडा हो जाओ नहीं तो।
ये ये जो बात आप कर रहे हैं, रोज़ आप लोग का एपिसोड बन रहा है, एपिसोड में जहाँ तक हम देख रहे हैं कि आ, कुछ लोग उधर से गाना बना करके गा रहे हैं, कुछ लोग आपके तरफ से गाना बना करके गा रहे हैं, कब तक चलेगा ये?
जब तक शांत नहीं हो जाए ये चंद लोग।
आपको लगता है शांत हो जाएंगे?
एकदम होगा ना तो होना पड़ेगा।
मतलब आप ये ठेका लेकर के रखे हैं कि हम बिल्कुल सुधार के रहेंगे?
एकदम सुधार के ही रहेंगे, सुधारना पड़ेगा। तू गाना को गा के, गाना को बजा के, तुम अगर चाहते हो कि तमाम ऐसे लोग, तमाम ऐसे लोग सुने तुम्हारे गाने को, तो हम कहेंगे कि तमाम ऐसे लोग तोरो माए बहन के गाना को सुने जो लोग गाएगा। ये भी है बॉस।
अच्छा, ऐसा नहीं लगता है कि कहीं इस तरह से होने से भोजपुरी में माहौल ख़राब हो रहा है?
खराब हो रहा है तो सोचना चाहिए, जो भोजपुरी में, में बैठे हैं लोग, बड़े लोगों को आना चाहिए, निरहुआ जी को, पवन जी को, खेसारी जी को, प्रमोद प्रेमी जी को, जो बड़े स्टार हैं, बड़े कलाकार हैं, उन लोग को आना चाहिए और कहना चाहिए कि प्लीज़ आप सब छोटे भाई हैं और आप लोगों से विनती है कि ऐसा नहीं करिए।
आ, कहीं ना कहीं आ, ऐसा है कि आप लोग शायद प्रमोट प्रमोट करते हैं, इसलिए छोटे छोटे जो असली गाने गाने वाले हैं कलाकार, वो भी आज आ, बहुत बढ़िया बढ़िया ओहदे पर चले गए।
चले गए हैं। और अ, अश्लील जो नहीं गा रहा उसका भी प्रमोशन हम लोग कर रहे हैं बॉस, ऐसा नहीं है। और छोटे कलाकारों को तो नाम ही नहीं लेते हैं। अच्छा करो, बस यही कहना है, अच्छा करोगे हम अच्छा कहेंगे।
आ, इसमें एक इंटरव्यू लिया जाता है anupma yadav से, मैं जानना चाहूँगा आपसे, आपकी क्या राय है? anupma yadav ने ये बात कहा था, कही थी कि इसे जो काजल पूजा जो नाम लिया जा रहा है, जो भी नाम लिया जा रहा है वीडियो जी सॉन्ग में, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए, अनुपमा बिल्कुल सही कही है, अनुपमा जी का हम समर्थन करते हैं। इस प्रकार की चीज़ें हैं, वो एक लड़की होकर समझ रही है चीज़ों को। इसमें वो भी कही है कि खेसारी भैया भी नहीं चाहते हम लोग बहन बेटियों पे गाना गाना, यानी वो भी सुधर गया है, तो और लोगों को भी तो सुधारना पड़ेगा ना बॉस।
आप सम, आप तो ये समझते होंगे कि लोग असली जो कलाकार हैं अच्छे अच्छे गाना गा करके आगे नहीं बढ़ पाएंगे, तो इसलिए वो असली गाना गाते हैं,
माए बहन के वो फिर चड्डी खोले आके वीडियो में यार, नहीं बढ़ेगा तो कुछ कर देगा, माए बहन के लंगटे नचाए आके।
वही तो हो रहा है ना।
हाँ तो करे ना, करे तो हम और दिखाएंगे लोग, हम दिखाने का काम कर रहे हैं, दिखाए लोग, क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन लोगों का नहीं करने देंगे बॉस।
अच्छा,
लोगों को इस प्रकार से शर्मसार ना करने देंगे।
ऐसा ही चलता रहेगा,
बिल्कुल चलता रहेगा जब तक तो लोग शांत नहीं हो जाएगा। शांत हो जाओ, हम भी शांत हो जाएंगे। छः महीना से शांत है ना थे जी, तो ये लोग ड्रामा करेगा तो कैसे हम चुप रहेंगे? ये लोग को लगता है कि अब कुछ बोलेगा नहीं magahiya jawan. बार बार साला हम लाइव आके कहते हैं सुधार जाओ ना तो सुधार देंगे। magahiya jawan वही है, रुतबा रौब टसन सब वही है, तो उन्हीं के लग रहा है कि चेंज हो गया है। आगे रंग में देखिए फाड़ दिए।
आ, मैं बता दूं आप लोगों को कि तमाम तरह की जो बातें आ रही है सामने, और डेली सोशल मीडिया पर बस एक ही चीज़ चल रहा है अभी, आ, rat bhar nachaib re, यही चल रहा है गाना। और गाना जो है सो दोनों तरफ से, tuntun yadav जी की तरफ से भी आ रहा है और magahiya jawan की तरफ से भी आ रहा है। magahiya jawan के दोनों भाई लगातार इस पे एपिसोड पे एपिसोड बनाए जा रहे हैं, डेली का एपिसोड बन रहा है। सोशल मीडिया अगर खोलिएगा तो आपको सिर्फ यही चीज़ मिलेगा देखने को। आ, तमाम खबर देखने के लिए आप तो, आप हमसे बने रहिए। बाकी बात विदा लेना चाहेंगे आपसे, और अंत में आपको एक चीज़ और कहना चाहेंगे कि जो लोग ये आरोप लगा रहे हैं, लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप कि magahiya jawan के गौतम सिंह और samar singh के आ, बहन है क्या वो, जो उनको, उनको ज़्यादा चिढ़ होती है?
माने की बहन ही है। अगर हम यूपी बिहार और झारखंड की ठेका ले लिए हैं कि बहन बेटियों का नाम से नहीं गाने देंगे गाना, तो समझिए कि सबको हम बहन मानते हैं, तो सब हमारी बहन है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, ये इनका राय था। और।